JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से lalan singh के इस्तीफे के बाद अब JDU की बोली बदलती नजर आ रही है। जहां एक तरफ JDU यानी कि मुख्यमंत्री nitish kumar बीजेपी को कोसते कोसते इंडिया गठबंधन की मुहिम चलाए थे, लेकिन अब lalan singh जैसे ही राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा देते हैं, अब JDU की बोली बिल्कुल बदल गई है। अब nitish kumar को कोई भी दिक्कत नहीं है अगर उन्हें अयोध्या भी जाना पड़े, उन्हें अगर राम की नगरी भी जाना पड़े। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में केसी त्यागी ये कहते नजर आए कि एनडीए या बीजेपी से हमारी कोई मतभेद नहीं है, राजनीतिक तौर पर कुछ भी दूरियां हों, लेकिन निजी तौर पर हम आज भी एक साथ नजर आते हैं। यानी कि nitish kumar की पार्टी JDU अब बीजेपी के लिए दरिया दिल दिखा रही है, सहम चुकी है। आखिर ये सब क्यों हो रहा है? क्या JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से lalan singh के इस्तीफे के बाद बीजेपी का रास्ता nitish kumar तय कर सकते हैं? nitish kumar एंड nitish kumar और जो बीजेपी की दूरियां हैं वो कम हो जाएगी। इस तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ गणेश सम्राट जुड़ेंगे और हमें बताएंगे कि आखिर गणेश, केसी त्यागी के बयान का साफ तौर पर क्या मतलब था।
देखिए नेहा, केसी त्यागी का बयान ऐसे वक्त में आना जब JDU को लेकर संशय की स्थिति है। JDU से lalan singh का राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी से पत्ता साफ हो गया, लेकिन आज जब मुख्यमंत्री nitish kumar JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने तो जब मीडिया के सामने फोटो सेशन की बारी आई तो lalan singh nitish kumar के ठीक बगल में खड़े हैं, बुके देने वाले लोगों का बुके ले रहे थे। मतलब नीतीश के बाद नंबर दो की पोजीशन वाली जो हैसियत होती है वो दिखा रहे थे। संग रहकर नीतीश के साथ होने की तस्वीरें दिखा रहे थे, लेकिन इस तस्वीरों के पीछे का खेल समझिए। आज lalan singh जिसका विरोध करके इंडिया गठबंधन की नींव nitish kumar से डलवाया, एनडीए से lalan singh ने nitish kumar को अलग कराया, राजद के साथ दोस्ती कराई, बीजेपी से दुश्मनी कराई, ये आरोप हम नहीं लगा रहे हैं, बिहार बीजेपी के नेता लगा रहे हैं। और ये नेता वो है जो एनडीए गठबंधन के अंदर उस वक्त डिप्टी सीएम थे। तारकिशोर प्रसाद का यह बयान है कि lalan singh ने nitish kumar के खिलाफ एक रणनीति बनाई, एक साजिश रची, पहले एनडीए से अलग करने का, फिर nitish kumar के साथ रिश्ता जोड़ने का, फिर इंडिया गठबंधन बनाने का। और अब lalan singh एक्सपोज हो गए हैं। नीतीश वापस पावर, सत्ता, पार्टी संभालना चाहते हैं। लेकिन nitish kumar के पावर में आते ही, राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते ही JDU की भाषा कैसे बदलने लगी, जो आप चर्चा करी थी कि देश में राम मंदिर की हर कोई चर्चा कर रहा है, सत्ता और विपक्ष सभी जगह निमंत्रण भेजा जा रहा है। ये किसी राजनीतिक दल का कार्यक्रम भी नहीं है और ना ही किसी एक पॉलिटिकल पार्टी इस पर अपना कब्जा जमा सकती है। भगवान राम की जन्मभूमि अयोध्या में भगवान श्री राम के लिए मंदिर बन रहा है, सब संत समाज के साथ साथ पूरे देश के लोगों का उस पर अधिकार है और हर लोग जा रहा है। लेकिन JDU का यह कहना ऐसे वक्त में जब यह कहा जा रहा है कि nitish kumar पाला बदल सकते हैं, नीतीश का मन डोल रहा है, नीतीश को भगवा रंग पसंद पड़ने लगा, ऐसे में नीतीश का यह बयान कि बीजेपी से हमारा मतभेद नहीं है, व्यक्तिगत रिश्ते हमारे बहुत अच्छे हैं, राजनीतिक दूरियां हो सकती हैं, हमको निमंत्रण अगर मिलता है तो हम जा सकते हैं, हमें ऐतराज नहीं है, बैर नहीं है। तो सवाल अब यह है कि आखिरकार lalan singh के जाने के बाद ही JDU ने यह बयान क्यों देना शुरू किया, मैसेज क्यों? क्योंकि बीजेपी ने कहा कि हमारे दरवाजे आपके लिए बंद हैं, ये दरवाजे नॉक करने के लिए ये बातें कही जा रही है।
बिल्कुल गणेश, क्योंकि जितने भी केंद्रीय मंत्री बिहार आए, चाहे वो अमित शाह भी लगातार आते रहे बिहार, बिहार के प्रदेश अध्यक्ष जो सम्राट चौधरी, उन्होंने भी साफ कहा, साफ तौर पर nitish kumar के लिए बीजेपी के दरवाजा बंद हो चुके।
सम्राट चौधरी है, तो ये मैसेज है कि भाई दरवाजे खोलिए, ये दस्तक दिया जा रहा है दरवाजे पे कि हम तो आपके बुलावे का इंतजार कर रहे हैं, आप हमें राम मंदिर के उद्घाटन कार्यक्रम में बुलाइए, आपसे हमारा कोई मतभेद व्यक्तिगत नहीं है, राजनीतिक दूरियां हैं।
इन
ये ये संकेत है। और सियासत में ऐसी भाषाओं का दूर तक मतलब होता है नेहा।
बिल्कुल बिल्कुल गणेश, अगर राजनीतिक दूरी की बात की जाए तो राजनीतिक दूरी तो कभी भी खत्म हो सकती है, क्योंकि lalan singh की राजनीतिक दूरी भी nitish kumar से रही है, कहीं ना कहीं समय आने पर खत्म हुआ।
और nitish kumar की दूरी और नजदीकी तो पलट माने पलक झपकते हो जाता है।
पलट, बिल्कुल
nitish kumar की दूरी तो बीजेपी को नेता, नेता बेहतर समझते हैं। वो बताते हैं कि कैबिनेट की बैठक में बैठे थे तो nitish kumar ने कहा कि ऑल is well है, और कैबिनेट से बाहर निकल के पहुंचे, मतलब तीस फीट की दूरी तय, तय किए थे और बाहर निकले तो पता चला कि खेल बदल गया, नीतीश का मन बदल गया,
बिल्कुल ऐसा ही बिल्कुल इस प्रकरण में भी कहा जा सकता है। एक रात पहले, एक दिन पहले nitish kumar और lalan singh की वन टू वन बातचीत होती है और समझौता होता है, और एक रात के बाद पूरा खेल बदल गया।
समझौता होता है।
और आज के टाइम में, आज के समय में JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से lalan singh इस्तीफा दे चुके हैं।
lalan singh इस्तीफा, lalan singh का अध्याय JDU में समाप्त। दलीलें देखिए कि चुनाव लड़ना है इसलिए उनको इस पद के जिम्मेवारियों से बचना था, लेकिन ये ये पच नहीं रहा।
बिल्कुल बिल्कुल गण
सियासत के जानकार मानते हैं कि nitish kumar पूरे देश की सियासत करेंगे, JDU की बागडोर संभाल के। JDU दफ्तर में अब से कुछ देर पहले मैं खुद गया था, कार्यकर्ताओं के चेहरे पर चमक है, खुशी है। देखिए JDU से nitish kumar पूरी JDU के अंदर, नेहा आपको याद होगा कि nitish kumar नहीं चाहते हैं किसी दूसरे नेता का कद उनके समानांतर हो।
बिल्कुल ये
नीतीश हाल के दिनों के बैठकों की बात करें, विपक्षी दलों की बैठक में जब नीतीश जाते थे तो नीतीश के बगल में lalan singh की कुर्सी लगती थी।
और वहां nitish kumar की पोजीशन जो होती थी बॉस की होती थी, लेकिन डिसीजन मेकिंग की भूमिका में जब बात होती थी तो वहां नीतीश खामोश हो जाते थे, वहां lalan singh आगे जाते थे।
बिल्कुल बिल्कुल गणेश, एक और बात, nitish kumar कभी भी अपने समानांतर JDU के किसी नेता को नहीं दे सकते, क्योंकि ये पुराना इतिहास रहा है, चाहे जॉन फर्नांडिस की बात की जाए, शरद यादव की बात की जाए, आरसीपी सिंह की बात की जाए, और ये चौथा lalan singh की क्यों ना बात की जाए। जो जो nitish kumar से nitish kumar को ऐसा लगा है कि हमसे आगे बढ़ जाएगा JDU में, उन लोगों का पत्ता हमेशा nitish kumar ने काटा है और इस बार भी nitish kumar ने वही किया। लेकिन इन सब के बीच nitish kumar का तो बयान जो सामने आया है, लेकिन lalan singh का भी बयान आया है। lalan singh जैसे ही इस्तीफा दे, उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव की तैयारी में मेरी व्यस्तता ज़्यादा हो जाएगी और मैं लोकसभा चुनाव की वजह से ही इस्तीफा दे रहा हूँ। लेकिन एक बात ये भी समझने वाली है कि lalan singh अगर मुंगेर लोकसभा क्षेत्र की बात की जाए तो एक महीने से ज़्यादा कभी भी वो चुनाव प्रचार नहीं किए, लेकिन क्या अब इतना समय जबकि लोकसभा चुनाव में है और ये कहना क्या सही लग रहा है इस वक्त?
lalan singh को डर लग रहा है चुनाव हारने का। lalan singh को लग रहा है कि JDU के कार्यकर्ता बिहार के मुंगेर की जो लोकसभा की जो वोटर है वो lalan singh के साथ नहीं है। lalan singh को अपने पांच साल के किए गए काम पर भरोसा नहीं है। lalan singh ने मुंगेर के लोगों के साथ जो वादा किया था उस वादा पर वो खुद को खरा नहीं उतार पाए। ये सवाल खड़े हो रहे हैं और ये सवाल हम नहीं, lalan singh के बयान से खड़ा हो रहा है कि अब पांच साल उस क्षेत्र के लोगों के लिए काम किया आपने, पांच साल मुंगेर लोकसभा के आप प्रतिनिधित्व करते रहे और अब तीन चार महीने के लिए आपको इतना समय चाहिए, पांच साल आपने समय नहीं दिया। इसका मतलब तो यही है नेहा कि lalan singh पिछले पांच साल तक मुंगेर के लोगों से कोई वास्ता नहीं रखे और अब उनको फिर चुनाव लड़ना है तो उनसे वास्ता रखना चाहते हैं।
बिल-,
ऐसी बात नहीं है नेहा, ये कहने की बातें हैं। ऐसा नहीं कि पांच साल तक lalan singh मुंगेर नहीं गए, ठीक है, जब आप JDU के उम्मीदवार बनकर मुंगेर गए थे तब आप कितना दौरा किए थे या उसके पहले कितना समय तक गए थे वो भी देख लीजिए आप।
बिल्कुल बिल्कुल गणेश, इन सब प्रकरण के बीच nitish kumar का आज बयान आता है, वो कहते हैं कि मुझे तो नहीं बनना था राष्ट्रीय अध्यक्ष, लेकिन पूरी पार्टी हमें कहने लगी, कार्यकर्ता कहने लगे, तो सबका दिल रखने के लिए हम बन गए।
नीतीश जी कुछ अपने से नहीं करते हैं नेहा, ना वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, ना ही वो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, ना ही JDU का अध्यक्ष बनना चाहते हैं। सब लोग कहते हैं। नीतीश जी से कभी भी पूछिएगा, वो जब बिहार में मुख्यमंत्री बीजेपी की तरफ से बन रहे थे तो उन्होंने कहा कि बीजेपी के लोग हमको मुख्यमंत्री बना दिए। महागठबंधन की सरकार बनी तो उन्होंने कहा कि लालू यादव ने मुख्यमंत्री हमको बना दिया, तेजस्वी यादव ने बना दिया। तेजस्वी बोले कि आप बड़े अभिभावक हैं, चलाइए आप, हम सीखेंगे आपसे। और JDU के कार्यकर्ता तो यही चाहते हैं कि nitish kumar प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहते हैं, लेकिन हर जगह पोस्टर बैनर सब जगह nitish kumar प्रधानमंत्री बनाने की बात। नीतीश चाहते कुछ नहीं है, बस नीतीश के लिए हो जाता है, लोग वो खड़े हो जाते हैं जो नीतीश के लिए हर बात जो नीतीश नहीं चाहते वही कर लेते हैं। और nitish kumar देखिए दरिया दिली के थे, वो लोगों की बात कितना मानते हैं कि जो दो चार पांच लोग मिलकर कह देंगे वही नीतीश मान जाते हैं। इतने भी नीतीश बिहार के सियासत के साथ साथ देश के सियासत के चाणक्य हैं। नीतीश को पता है कि हमें कौन सी बात लोगों की माननी है और कौन सी बात अपनी लोगों से मनवानी है। nitish kumar सियासत के चाणक्य ऐसे नहीं कही जा, कहे जाते हैं। नीतीश के एक एक शब्दों का दूर तक मतलब होता है। और बिहार के सियासत में यहाँ खास तौर पर नीतीश के एक एक शब्द जो होते हैं ना, उनके तमाम सियासी, उनके एक एक चाल ढाल, उनके चेहरे के हाव भाव, नीतीश अगर आपके बगल में बैठ गए और नीतीश ने आपको नजरअंदाज कर दिया तो समझिए कि आपसे दूरी हो गई। और यही हुआ, lalan singh जब तक इस्तीफे की घोषणा नहीं किए थे तब तक नीतीश और ललन साथ होते हुए भी दूर दूर थे।
दूर, बिल्कुल
और अभी की तस्वीरें देखिए, जब इस्तीफा lalan singh ने दे दिया, nitish kumar राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए, तो आज नीतीश और ललन एक साथ थे। nitish kumar के चेहरे पर वो मुस्कान है और lalan singh उनके पीछे खड़े को वो बुके पकड़ रहे थे। और ये जोड़ी दिखाने की कोशिश है, ये गर्मजोशी दिखाने की कोशिश की जा रही थी कि सब कुछ ठीक हो गया। nitish kumar के मर्जी के बगैर अगर आप कोई भी फैसला लीजिएगा तो नीतीश उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। नेहा,
बिल्कुल बिल्कुल गणेश, एक अंतिम सवाल, क्या आरजेडी को इससे कुछ घाटा या फायदा होता दिखाई दे रहा है? क्योंकि ये राजनीतिक गलियारे में खबर चली थी कि पटना में बैठे बाबू ने lalan singh को कॉल किया और lalan singh के तेवर बदल गए और उसके बाद lalan singh इस्तीफा दे देते हैं। क्या अब ऐसा कुछ लग रहा है कि आरजेडी का पलड़ा कहीं से भी डगमगाया हुआ नजर आ रहा है?
देखिए नेहा, आज पूरे प्रकरण से केवल और केवल JDU को ही इस पूरे फैसले का असर दिखेगा। माफ कीजिएगा, राष्ट्रीय जनता दल को, राजद को nitish kumar और JDU के फैसले से असर इस प्रकार दिखेगा कि lalan singh राजद और तेजस्वी को लेकर जिस तरीके से प्लान सेट कर रहे थे वो प्लान अब सपना हो गया। अब आरजेडी इस उम्मीद में है कि अब आगे क्या कुछ वो अपने लिए कर सकते हैं। जब तक lalan singh nitish kumar के साथ थे तो आरजेडी को इस बात का भरोसा था कि आरजेडीयू में या nitish kumar आरजेडी के बिना मर्जी का कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि lalan singh एक बड़े हथियार थे, क्योंकि lalan singh ने रिश्ते की शुरुआत की थी, lalan singh ने वादा किया था लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव से, वो चीजें अब खत्म हो रही है। और अब nitish kumar आगे आरजेडी के साथ जब उनको लगेगा कि अनकंफर्टेबल हैं वह मुंह मोड़ लेंगे और तेजस्वी या लालू चाहकर भी कुछ नहीं करेंगे। इसके पहले ही आपने कहा कि साहब का फोन गया था, तो साहब इसके पहले इस बार नीतीश को सबक सिखाने में जरूर लगेंगे। नेहा।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने गणेश। बिहार की राजनीति क्या मोड़ लेती है ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा, क्योंकि जैसे ही JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh ने राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दिया, वैसे ही JDU की बोली बदलती नजर आ रही है। हम आपको तमाम खबरों से रूबरू कराते रहेंगे, देखते रहें फर्स्ट बिहार झारखंड। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.